आज की वीडियो में हम साइकस जो पढ़ रहे हैं उसका नॉर्मल रूट और कोरलोईड रूट में क्या डिफरेंस होता है उनके बीच में क्या कंपारिजन है इसको देखते हैं तो बहुत छोटी सी वीडियो होने वाली है आप ऐसे डिफरेंस देख लें यह नॉर्मल रूट और जो कोरलोईड रूट प्रेजन होती है यानि कि दो टाइपस की जो रूट प्रेजन होती है उनमें क्या डिफरेंस होता है इसको जानते हैं बस इतना सा है तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि नॉर्मल रूट हमारी जो है वो डवलप किस्से होती है फ्रॉम रेडिकल tap root system होता है और coralloid root जो है वो हमारी किसे develop होती है develop from the normal root इसी normal root से ही coralloid root develop होती है इतना समझ आ गया ये कैसी condition है? geotropic condition है ये कैसी condition है? apogeotropic condition है ठीक है such characters are absent कैसे characters? normal root में कुछ characters absent होते हैं कौन से वाले characters absent होते हैं? dichotomously branched and appears like coral coralloid root कैसी present है? dichotomously branch होती है और कैसी appear होती? coral की तरह दिखती है लेकिन normal root में ये characters absent होते हैं ये normal root जैसी होती है वैसी ही दिखती है फिर उसके बाद आता है कि coralloid root कैसी होती है? ये क्या होती? gets infected with algae bacteria and fungi ये इनसे इनका infection हो जाता है मतलब ये infected हो जाती है algae से, bacteria से, fungi से लेकिन normal root जो है कोई infection नहीं देखने को मिलता है such infection is absent फिर उसके बाद इसमें क्या है? इसमें cortex normal root में small होता है coloroid root में cortex बहुत wider होता है बहुत मूटा सा, चौडा सा होता है फिर main functions की अगर बात करें तो normal root के main functions क्या है कि वो fixation करता है plant का absorption का का काम करता है water on minerals को and mineral nutrients को absorb करता है fix करता है nitrogen वगेरा को सारी चीज़ों को है na minerals को fix करता है और इसका सिर्फ main function है कि nitrogen fixation का का काम करता है फिर normal root में secondary growth हमने देखा है अगर normal root detail में पढ़ना है तो वहाँ पर आप देख लेकि secondary growth कैसी है इसमें secondary growth देखने को मिलती है और इसमें secondary growth absent होती है तो ये हमारी बहुत चोटी सी वीडियो है सिर्फ इतना है कि normal root और koloride root में क्या difference है उनका क्या comparison किया गया है इतनी सी चीज़े है ठीक है तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू